तो एक तरफ और अंगाबाद में जोहार राली से पहले राज ठाकरे, राजबीतिक पार्चियों के निशाने पर है वही AIMIM अध्यक्ष असदिदी नोवैसी ने राज ठाकरे की राली और बीजेबी पर उचाये हैं सवाल लाज ठाकरे की होने वाली राली पर जहां पूरे देश की नजर है, वहीं दूसरी तरफ और अंगाबाद में AIMIM सांसद इम्तियास जलील के घर इफ़तार पार्टी हुई जलील ने राज ठाकरे को भी अपने इफ़तार पार्टी में बुलाने का पॉलिटिकल स्टन्ट खेला था, लेकिन राज ठाकरे और अंगाबाद तो पहुँचे पर AIMIM सांसद की इफ़तार पार्टी में नहीं पहुँचे हालांकि इस इफ़तार में AIMIM अध्याक्ष ओवेसी जरूर शामिल हुए, जहां ओवेसी ने राज ठाकरे और वीजेपी दोनों पर निशाना भी साधा के पूरे देश में कौन हिंदुत्वा आइडियालिजी पे ज्यादा वफादार है, उसका कॉंपटिशन चर रहा है, जिसमें सब पार्टी शामिल हैं, सब पार्टी शामिल हैं, सिवाए हमारा वो टी आरेस को छोड़ का भी तक, अभी तक, पूरे लगे में उसमें, दोड पार, उसी में लगे हुए हैं, आप देखो क्या जुमला दे रहें, क्या बोल रहे हैं लोग, क्या जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, ओवेशी ने राज ठाकरे की आज होने वाली रैली को दो भाईयों का जगड़ा भी बताया, राज ठाकरे को अरंगाबाद में रैली की इजासत मिलने पर सांसत इंतियास जली ने महराज शरकार पर सबाल उठाएं, ऐसे माहूल के अंदर उन्होंने यहां पर परमिशन देना, कहीं न कहीं यह एक ऐसी चाल चली जा रही है, जिसके अंदर उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता है कि शहर का माहूल खराब हो, जिले का माहूल खराब हो, हमने परमिशन दे दिये तो मा आओ भाशन दिवार आपको क्या करने का है करके एबी पी नियूज आपको रखे आगे